कि अपने दो 5G फॉंग्स को जो है गलोबली लॉंच कर दिया है और रियल्मी का जो फॉन है वो गलोबली स्कैल पर लॉंच हुआ है तो गाइस आज बात करेंगे एनी दो फॉंच के बारे में कि कौन-कौन से इंद में स्पैसिफिकेशन्स देखने को मिल जाते हैं क्या-क्य इसमें बैटरी की स्पेसिफिकेशन्स, चार्जिंग वगरा, कितने वोट की चार्जिंग का सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाता है और इनकी प्राइस फेक्टर सभी चीजों के बारे में हम डिसकस करेंगे इन दोनों फोन्स के नाम है Redmi Note 10 Pro 5G जो की चाइना में कल लोंच हुआ है और दूसरा है गाइस Realme Narzo 35G यहाँ गाइस यह दोनों ही फोन्स कल Realme और Xiaomi ने अपने लोंच कर दिये हैं तो इनके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे तो चलिए गाइस आपका जगधा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी वीडियो को तो गाइस सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Redmi Note 10 Pro 5G के बारे में यहाँ गाइस यह कल चाइना में लोंच हो चुका है लेकिन इसकी जो पहली सेल है वो आपको पर्स जून को देखने को मिलेगी तो गाइस बात करते हैं इसकी में सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिस्पले के बारे में इसकील गाइस इसकंस पूइंड इस प्लस Wait ko और 220 हट अर्फ रक्लिक्ट इस देखने को मिल जाती है और IP53 आपको water and dust resistance भी इसमें आपको screen देखने को मिल जाती है तो बैटरी की बात की जाए तो बैटरी इसमें आपको 5000 image की देखने को मिल जाती है और 67 watt की super fast charging का पो इसमें support देखने को मिल जाता है और weight का support देखने को मिल जाता है जो कि काफी अच्छी बात है और connectivity की बात की जाये तो connectivity में आपको इसमे Bluetooth वर्जन 5.2 का support देखने को मिल जाता है USB Type-C आपको cable इसमें देखने को मिल जाती है NFC और सबसे बड़ी बात गाइज इसमें आपको 3.5 mm jack का भी support देखने को मिल जाता है जो कि शामें वालों की ये बात मुझे सबसे अच्छी लगती है तो गाइज अभी बात करते हैं इस phone के camera के बारे में camera में guys rear में आपको इसमें triple camera setup देखने को मिल जाता है जिसमें की primary camera आपको 64 megapixel का देखने को मिल जाता है जिसमें की आपको 120 degree field of view भी provide किया गया है और secondary sensor की बात की जाए तो आपको 8 megapixel का secondary sensor देखने को मिल जाता है जो कि guys obviously ultra wide ही होगा और एक आपको 2 megapixel का 3rd sensor देखने को मिल जाता है जिसकी guys कोई भी उनने specific जानकारी नहीं दी है कि वह आपको macro sensor देखने का मिलेगा या टेली photo क्या होगा उसके बारे में guys कोई भी अभी लिक सामने नहीं आई है तो guys बात करते हैं this phone की सबसे जरूरी चीज़ के बारे में जो कि this phone का processor है यहां guys इसमे आपको media tech diamond city 1100 वाली एक बहुती powerful chipset देखने को मिल जाती है और guys chipset के बारे में बात के रहें तो यह chipset आप मान लीजिए कि बिल्कुल आपको flagship level की chipset देखने को मिल जाती है media tech diamond city 1200 ही है इसके उपर जो media tech के processor आते हैं उसके बाद guys सबसे powerful chipset media tech की यही है तो guys processor आपको इसमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है और अब बात की जाए guys इसकी price की तो price में भी guys से आमी वालों ने अब की बार धमाका कर दिया है इसमें guys आपको 3 variants देखने को मिल जात 12,200 रुपीज देखने को मिल जाती है जो की guys specifications के इसाब से बिल्कुल क्लियर price है और दूसरा जो इसका variant होगा 8128 जो की आपको 20,500 रुपेगा देखने को मिल जाता है और इसका जो सबसे higher variant होगा 8GB RAM और 256GB storage जिसकी price आपको 22,000 something देखने को मिल जाती है तो guys overall price और specifications guys इस phone की काफी दमदार है और अगर इसी specifications और इसी price के साथ ये इंडिया में भी आता है तो guys ये phone आते ही दमाका मचा देगा तो इसकी guys Redmi Note 10 series ने दमाका मचाया था Super AMOLED display प्रोवाइड करके 12,000 की range में अभी guys ये एक flagship जो chipset है उसको 120,000 प्रोवाइड करके भी दमाका मचा सकते हैं त जो की है Realme Narzo 35G यहां guys ये कल globally launch हो गया है और इसकी specifications को देखा जाए तो guys ये Realme 8 5G का ही rebrand होकर जो इंडिया में Realme 8 5G है उसका rebranded version होकर ये globally launch हुआ है जिहां guys इसमें आपको कुछ भी अलग देखने को नहीं मिलता है हाला कि जो Realme के CEU है मादवशेट उन्होंने guys recently बताया था कि इंडिया में जो Realme Narzo 35G है वो ज़रूर आएगा तो guys इसमें थोड़ी बहुत आपको changes देखने को मिल सकती है या फिर all together एक नया phone आपको देखने को मिल सकता है Narzo series में तो obviously ये phone तो होने ही नहीं वाला है क्योंकि guys पहले से Realme का 85G जो है वो present है तो ये phone तो आपको नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि Realme अपना ही phone rebrand क्यों करेगा वो भी एक phone उनका जो पहले ही है तो guys इसकी specifications की बात करें जो कि ये globally launch हुआ है तो इसमें आपको देखने को मिल जाती है 6.5 इंचीज की एक full HD plus की IPS display जिसमें कि आपको 90Hz का refresh rate देखने को मिल जाता है और 180Hz का touch sampling rate भी Realme ने प्रोवाइड किया है इसमें आपको 6.5 इंचीज की full HD plus की console display दिखने को मिल जाती है जिसमें कि 90Hz refresh rate और 180Hz का touch sampling rate भी आपको देखने को मिल जाता है इसमें आपको 90 90.5 परसेंट की एक screen to body ratio देखने को मिल जाती है और इसमें आपको side mounted fingerprint sensor भी देखने को मिल जाता है बैटरी और थिकनेस की बार्त की जाए तो गाइज इसमें आपको 5000 एमेज की बैटरी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको 18V का quick charge का support भी देखने को मिल जाता है और यह जिसमें की primary camera 48MP का देखने को मिल जाता है और एक secondary sensor देखने को मिल जाता है और इक 2MP का का जो की एक monocrome sensor है और 2MP का वो 3rd sensor भी देखने को मिल जाता है और 1술 थे praat की जाए तो गाइज इसमें आपको 16MP पिक्सल की एक पंचोल सेलफी देखने को मिल जाती है और गाइस प्रोसेसर की बात की जाए तो प्रोसेसर भी आपको इसमें मीडिया टेक्ट डायमेंड सीटी अगर 14,000 की रेंज में ये यूरोप में गया है तो गाइस काफी अच्छी प्राइज के साथ ये गया है तो देखते हैं गाइस की इंडिया में एक अब तक आता है और क्या कुछ नया लेकर आता है रियल मी नाजो 30 सीरीज में तो गाइस इसके लिए हमें थोड़ा सा वेट कर किती रहें तो चलिए गाज मिलते हैं आप से हमारे एकली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाइए